Centralised public grievance redress and monitoring system, या कहूँ CPGRAMS या कहूँ Pgportal, ये सभी एक ही पोर्टल के नाम हैं, अलग-अलग नाम हैं। और ये जो प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग, इसका एक पहल है, इसने ही ये पोर्टल बनाया जिसके थ्रू हमारे जैसे लोग, आपके जैसे लोग, आम लोग, भारत सरकार, भारत के जो नागरिक हैं वो यहाँ पे कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं, चाहे किसी भी सरकारी विभाग से जुड़ा हुआ हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट का हो, चाहे भारत सरकार का हो या किसी यूनियन टेरिटरी का हो, किसी से जुड़ा कोई कंप्लेन हो, किसी अधिकारी से जुड़ा हुआ हो, तो भी आप यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anand और मैं आप सबका हमारे चैनल Life is Bea-U-tiful में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं CPGRAMS के बारे में, CPGRAMS या PG Portal के बारे में। हिंदी में इसे केंद्रीय लोक शिकायत निवारण एवं निगरानी प्रणाली भी बोलते हैं। दोस्तों, CPGRAMS के अंदर जो भी हम कंप्लेंट डालते हैं उसका 60 डे के अंदर डिस्पोजल होता है। ये काम कैसे करता है, जैसे आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे आप कोई कंप्लेंट डालते हैं तो वो क्या होता है, वो जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट होता है, कंसर्न डिपार्टमेंट के पास चला जाता है। कंसर्न डिपार्टमेंट देखता है कि एक्शन उन्हें लेना है या उनके किसी सबॉर्डिनेट ऑफिस को लेना है। सबॉर्डिनेट ऑफिस के वो अगर लेना है तो वो उसे फॉरवर्ड कर देते हैं और वहाँ पे जो नोडल ऑफिसर होता है, नोडल ऑफिसर के पास वो चला जाता है। नोडल ऑफिसर उस पर एक्शन लेता है, जो भी प्रॉपर एक्शन होगा वो लेता है और वो क्या होगा, उसके बाद एक्शन लेने के बाद उसका वो डिस्पोजल कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं वहाँ से आपका ग्रीवांस। अगर इन बिटवीन आपसे कोई हेल्प चाहिए होता है वो आपको कांटेक्ट भी करते हैं और क्लोज करते, करते ही आपको एक मैसेज आता है, ईमेल आता है, आपका ग्रीवांस क्लोज कर दिया गया है। अगर आपको लगता है कि आपको प्रॉपर जो redressal नहीं हुआ आपका ग्रीवांस का, तो फिर से आप ग्रीवांस फाइल कर सकते हैं प्रीवियस ग्रीवांस का नंबर देते हुए। दोस्तों, एक चीज़ मैं बता दूं आपको कि एक बार आपका ग्रीवांस क्लोज हो गया तो उसे आप फिर से रीओपन नहीं करवा सकते हो, आप फ्रेश ग्रीवांस डाल सकते हो और प्रीवियस ग्रीवांस का नंबर उसमें रेफर कर सकते हो। अगर मान लो एक बार आपने ग्रीवांस डाला, दूसरी बार भी डाला, फिर भी कोई redressal नहीं हुआ, प्रॉपर redressal नहीं हुआ, तो आप क्या कर सकते हैं, जो प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग है, department of administrative reforms and public grievances है, वहाँ पे डायरेक्टर्स जाकर मिल सकते हैं और पर्सनली आप कंप्लेन कर सकते हैं। और ये होता है हर एक बुधवार को, हर एक बुधवार को जो डायरेक्टर होते हैं वो लोगों से मिलते हैं और उनकी कंप्लेंट्स को लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, इस CPGRAMS पोर्टल पे या PG Portal पे आप जो भी कंप्लेंट डालते हैं उसको आप ट्रैक कर सकते हैं, उसका क्या स्टेटस है, किसके पास पेंडिंग है, आपको जो ऑफिसर का नाम होगा और उसका नंबर होगा वो भी आपको वहाँ पे शो करेगा। तो आपको कोई ज़रूरत हो तो आप उसे कॉल भी कर सकते हैं।
दोस्तों आप यहाँ पे हर तरह Complain कर सकते हैं, चाहे वो किसी सरकारी अधिकारी जुड़ा हुआ हो, केंद्र सरकार जुड़ा हुआ हो या राज्य सरकार जुड़ा हुआ हो। लेकिन चार पांच तरह के जो कैटेगरीज हैं उसे एक्सक्लूड किया गया है। हम उसके बारे में आपसे बाद में बात करते हैं। अब बात करते हैं हम यहाँ पे ग्रीवांस फाइल कैसे करें। Pgportal पे तो हम आ गए, हम यहाँ पे कैसे Complain कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ इस पर एक आईडी बनानी पड़ेगी। आईडी बनाने के लिए हम यहाँ पे जो दिख रहा है आपको साइन इन, साइन इन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ये पेज यहाँ पे ले गया। इस पेज पे आप देखोगे तो अगर आप अभी तक आपका कोई आईडी नहीं बना है, इसलिए आप यहाँ पे लॉगिन नहीं करेंगे बल्कि साइन अप करेंगे। अगर आपकी आईडी होगी तो यहाँ पे मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी यहाँ पे डाल के और पासवर्ड डाल के और सिक्योरिटी कोड डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। अभी हमारे पास कोई आईडी नहीं है इसलिए हम साइन अप करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना नाम डालना है, gender, address, country, state, district, mobile number और ईमेल एड्रेस करेक्ट डालें। इसमें कोई गलती ना करें, कारण इस पे आपको ईमेल ईमेल भी आएगा और अगर कोई ज़रूरत पड़ती है तो वो आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर आप करेक्ट डालोगे तो आपको कॉल भी आ सकता है, कोई ज़रूरत पड़ने पे वो आपसे कांटेक्ट भी करेंगे। सिक्योरिटी कोड डाल सकते हैं जो यहाँ पे आपको दिख रहा है। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं, मीन्स भारत सरकार के कर्मचारी, खास के जो यूजुअली ये वही होते हैं जो फौजी होते हैं, शॉर्ट सर्विसेज में होते हैं, वही उनके लिए यूजुअली होता है ये। हालांकि अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस डाल दें, अदरवाइज नो डालें और यहाँ पे सेव करें। सेव जैसे ही करेंगे तो आपको क्या होगा, एक लिंक आएगा, आपको ईमेल, एक ईमेल आएगा ऐसे और उस पर एक लिंक होगा। आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो फिर से वो Pgportal पे ले जाएगा और वहाँ पे आपको आपका यूजर नेम डालने को बोलेगा, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालने को बोलेगा और फिर सिक्योरिटी कोड ऐसे ही आपको दिखेगा, वो डाल के आप सेव करेंगे। सेव करेंगे तो आपका एक आईडी क्रिएट हो जाएगा और आईडी क्रिएट होने के बाद फिर आप साइन इन कर सकते हैं। अब हम साइन इन करने जाते हैं। यहाँ पे हम अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी या जो भी यूज़र नेम है वो डाल सकते हैं और पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे सिक्योरिटी कोड डालेंगे तो हमारा लॉगिन हो जाएगा। दोस्तों मैंने अपने अकाउंट में लॉगिन कर लिया। यहाँ पे आपको दिख सकता है ये डैशबोर्ड है। डैशबोर्ड पे दोस्तों आपको जैसे मैंने बताया था कि आप डैशबोर्ड पे भी आपको दिखता रहेगा जो भी आपने Complain डाले हैं उसका क्या स्टेटस है। जैसे मैंने आप देख सकते हैं मेरे डैशबोर्ड पे मैंने अभी तक टोटल छः ग्रीवांस यहाँ पर रजिस्टर किए हैं और छः में से छः के छः क्लोज हो चुके हैं, कोई भी ग्रीवांस फिलहाल पेंडिंग नहीं है। तो आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे दिखेगा कि आपका जो भी ग्रीवांस था यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, आप देख सकते हैं ये सारे ग्रीवांसेस थे और ये सारे ग्रीवांसेस क्लोज हो चुके हैं। कब कब हुए आपको डेट भी दिख रहा होगा।
तो इस तरीके से आपको आपके डैशबोर्ड पे दिखेगा। डैशबोर्ड पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको वो आगे आपका स्टेटस यहाँ पे दिखता रहेगा। जैसे आप यहाँ पे टच करेंगे, इसे आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन अगस्त को ये क्लोज हो चुका है, ये अठारह सितंबर को क्लोज हो चुका है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ग्रीवांस का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप जो भी ग्रीवांस डालते हैं उसको उसका स्टेटस बिना लॉगिन किए भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपको वी स्टेट व्यू स्टेटस दिख रहा है, यहाँ पे जाके क्लिक करेंगे तो आपको जो ग्रीवांस का नंबर होगा, ग्रीवांस नंबर डाल दीजिए, एक उसे रजिस्ट्रेशन नंबर बोलते हैं, तो रजिस्ट्रेशन नंबर वहाँ पे डाल दीजिए और अपना ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर डाल दीजिए और सिक्योरिटी नंबर डालने पे आपको वो शो करेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं आप, रजिस्ट्रेशन नंबर, ईमेल आईडी और सिक्योरिटी कोड डालते ही आपका सबमिट करेंगे तो आपका वो स्टेटस दिखा देगा। अब मैं दिखाता हूँ Public Grievance कैसे लॉन्च करें। तो ग्रीवांस लॉन्च करने के लिए आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा लॉन्च Public Grievance. जैसे हमने डाला तो हमें दिख गया ये एक पेज आया जहाँ पे आपको एक्सेप्ट करना होगा। दोस्तों मैंने पहले ही बोला था कुछ जो स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं जो जो एक्सक्लूडेड हैं, मतलब उस पर आप कोई ग्रीवांस नहीं डाल सकते। सबसे पहले आरटीआई मैटर की बात करूं दोस्तों, काफ़ी लोग होते हैं जो आरटीआई वो फाइल करते हैं और उस पर एक यहाँ पे Complain भी फाइल कर देते हैं, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है। आरटीआई एक डिफरेंट प्रोसीजर होता है, एक डिफरेंट वो एक्ट के अंदर बना है और इसका एक डिफरेंट प्रोसीजर है और दोनों डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के थ्रू डील किया जाता है। तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि आर आपने आरटीआई फाइल किया, आपको सेटिस्फाइड नहीं है तो यहाँ पे आपके Complain डाल दो, that is not acceptable. तो आप आरटीआई मैटर है तो आप नहीं डाल सकते। कोई कोर्ट रिलेटेड मैटर है, मीन्स कोई सबजुडिस मैटर है, कोर्ट में पेंडिंग है या कुछ कोर्ट ने जजमेंट दिया है और आप उसके अगेंस्ट जाना चाह रहे हो तो आप यहाँ पे कोई ग्रीवांस फाइल नहीं कर सकते हैं। कोई रिलीजियस मैटर है, कोई पर्सनल मैटर है या आपका फैमिली मैटर है, मीन्स कोई धार्मिक से धर्म से जुड़ा हुआ है या आपका आपके पड़ोसी के साथ कोई झगड़ा हो गया या आपके आपके रिलेशन में ही कोई झगड़ा हो गया तो आप यहाँ पे वो फाइल नहीं कर सकते। दोस्तों सजेशन आप किस तरह का यहाँ पे CPGRAMS के अंदर नहीं दे सकते, कोई भी सजेशन यहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं है। दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे भी होते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय, अगर मान लो आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय आप सर्विस रिलेटेड मैटर पे आप ग्रीवांस नहीं डाल सकते जब तक कि आप सभी चैनल्स को एग्जॉस्ट न कर लो। तो ये सभी सारी चीज़ें एक्सक्लूडेड है। इसके साथ साथ एक चीज़ और है, मैं बता दूं कि ऐसा कोई भी आप यहाँ पे ग्रीवांस नहीं डाल सकते जो भारत सरकार का पड़ोसी मुल्कों के साथ कोई जिस पे कोई डिस्प्यूट हो या कोई रिलेशंस को इम्पैक्ट कर दे, तो ऐसा कोई भी आप ग्रीवांस नहीं डाल सकते। हालांकि उसका कोई मतलब नहीं बनता, लेकिन फिर भी आप इस तरह ग्रीवांसेस यहाँ पे नहीं डाल सकते। इन सबको आप एग्री करने के बाद टिक करेंगे यहाँ पे तो आपको सबमिट का ऑप्शन आएगा।
सबमिट का ऑप्शन आने के बाद देख सकते हैं दोस्तों, department of post, department of tele telecom, financial services, इन सब के आपके अलग अलग दिख रहे हैं, ऑप्शंस दिख रहे हैं। दोस्तों इसका होने का क्या मतलब है, इनका अलग अलग आपको क्यों दिख रहे हैं? दोस्तों डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट पोस्ट हो, हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर हो, इन सब के काफ़ी सारे ज़्यादा कंप्लेंट्स आते हैं। तो इन सबने क्या किया, स्पेसिफिक एक अपना एक प्रोफॉर्मा बना दिया। जैसे आप आपको दिखाता हूँ, जैसे यहाँ आप देखो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट पे आप गए तो किस तरह का आपका Complain है, एट्रोसिटी से है, फिलाटेलिक रिलेटेड है, ई पोस्ट से रिलेटेड है, लैंड रिलेटेड है, मतलब इस तरह के सर्विसेज वो देते हैं। मान लो मेरा पोस्टल आर्टिकल्स से जुड़ा हुआ कुछ है, डिले है, नॉन डिलीवरी है, फिर मान लो वो डोमेस्टिक का है तो मैंने कर एक्सेप्ट सेलेक्ट किया। स्पीड पोस्ट लेटर है, उसका ट्रैकिंग नंबर डाल दीजिए, पोस्ट ऑफिस का कोड डाल दीजिए और यहाँ पे आपका जो भी डिटेल में Complain है वो डाल दीजिए। कोई आपके पास डॉक्यूमेंट है तो अटैच कर दीजिए और नेक्स्ट, और ये जो जो भी आप डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे वो पीडीएफ फाइल होना चाहिए और मैक्सिमम साइज फोर एम बी होनी चाहिए और फिर नेक्स्ट करेंगे तो आपका आगे चला जाएगा। अब मैं जाता हूँ इस रिटर्न टू डेस्क करते हैं, लॉज। यहाँ पर देखिए वैसे ही फाइनेंशियल सर्विस जुड़ा हुआ, स्कूल लिटरेसी एजुकेशन जुड़ा हुआ कुछ हो, अगर इन सबसे जुड़ा हुआ नहीं है, किसी और डिपार्टमेंट जुड़ा हुआ है, किसी स्टेट गवर्नमेंट जुड़ा हुआ तो कैसे करेंगे? तो यहाँ पे दोस्तों अदर्स में जाएंगे। अदर्स में जाने के बाद क्या होगा, आपका डिटेल दिखेगा। सबसे पहले नेम जो आपने प्रोफाइल में डाला था वही सारा कुछ डिटेल यहाँ पे दिखेगा। आपका mobile number, email ID correct होना चाहिए ताकि आपको वो कांटेक्ट कर पाएँ। इसके बाद आप एक्स सर्विसमैन हैं, यस हैं तो यस, नहीं है तो नो। अगर आपका जो Complain है सेंट्रल गवर्नमेंट जुड़ा सेंट्रल गवर्नमेंट डाल देंगे, स्टेट गवर्नमेंट जुड़ा स्टेट गवर्नमेंट। और कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो लिस्टेड नहीं है या आपको मालूम नहीं है तो आप यहाँ पे टच कर सकते हैं। मैं सेंट्रल गवर्नमेंट डाल देता हूँ। मान लो मेरी जो Complain है वो डिपार्टमेंट ऑफ आयुष से जुड़ा हुआ है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष से जुड़ा हुआ है। क्या Complain हमारा कोविड नाइन्टीन जुड़ा हुआ है, मैं नो कर दे रहा हूँ। और फिर जो मेरा Complain है कि मान लो कि आयुष का जो जो भी ऑफिस था वहाँ पे गए, हमें कोई प्रॉपर कोई डॉक्टर वहाँ पे अवेलेबल नहीं था, तो वो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। पहले आपका कोई ग्रीवांस पहले भी आपने फाइल किया सेम सब्जेक्ट पे, तो उसका यहाँ पे अगर आप नंबर डाल चाहे तो नंबर डाल सकते हैं, उसका डेट डालना चाहें डेट डाल सकते हैं। और फिर कोई पीडीएफ फाइल आपके पास है तो पीडीएफ फाइल अटैच कर दें, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ज़रूरत नहीं है। सेम आपको फोर के बी से बड़ी साइज की पीडीएफ नहीं होनी चाहिए। सिक्स सिक्योरिटी कोड जो आएगा वो डाल देंगे और सिक्योरिटी कोड यहाँ पर डालने के बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही आपको एक ईमेल आएगा और एक मैसेज आएगा, एसएमएस आएगा कि आपका ग्रीवांस फाइल हो गया और एक रजिस्ट्रेशन नंबर आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और फिर वो जो भी आपका ग्रीवांस होगा आपको इसी डैशबोर्ड पे वो दिखेगा। अगर आप यहाँ से नहीं देखना चाहते हो तो वी स्टेटस पे जाकर भी चेक कर सकते हो।
तो दोस्तों ये था CPGRAMS या कहूँ Pgportal के बारे में। Pgportal की जो लिंक होगी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर दोस्तों हमारा ये वीडियो पसंद आया हो आपको तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।